जय माता दी भक्तों, आज का जो वीडियो है टैगलाइन से आप समझ गए होंगे, बुधवार को गलती से भी नहीं करने आपने ये बताए हुए कार्य। अगर आप करते हो या करते आ रहे हो तो मैं आपको बता रहा हूँ कि आप आर्थिक तंगी यानी कि फाइनेंशियल प्रॉब्लम, फाइनेंशियल इशू आपके जन्म लेंगे और आपको आर्थिक परेशानियों से गुजरना पड़ेगा। वो आपको पीढ़ी दर पीढ़ी यानी कि आप, आपका परिवार, आपके बच्चे सभी को भुगतान उस चीज़ का करना पड़ेगा अगर आप ऐसे कोई कार्य करते हो जो बुधवार को नहीं करने चाहिए। आपकी परेशानियां बढ़ जाएंगी, आपको कई बार समझ नहीं आता होगा या कई बार आप देखते होंगे कि मेरा बुधवार ही क्यों ख़राब जाता है, या बुधवार का दिन यानी कि Wednesday का दिन हमारा इतना मतलब जो सोचते हो आप वैसा होता ही नहीं है, काम में रुकावटें आ जाती है। बार बार बुधवार को ही हमारे अच्छे काम होते हैं और वो अच्छे काम में आपको सफलता नहीं मिल जा मिलती या रुक जाता है आपका कार्य। तो इसका जो कारण है मैं आपको इस वीडियो के माध्यम से बता रहा हूँ। तो आप लोगों से निवेदन है ध्यानपूर्वक इस वीडियो को सुन लीजिए, बहुत काम की चीज़ है। अगर आप बुधवार को इन नियमों का पालन कर लेते हो और ऐसे कार्य नहीं करोगे ना, मैं आपको गारंटी दे रहा हूँ आर्थिक तंगी की जो प्रॉब्लम है, जो इशू है आपका फाइनेंशियल इशू, वो आपको नहीं पड़ेगा, आपको सामना नहीं करना पड़ेगा। क्योंकि बुधवार का दिन प्रथम पूज्य भगवान श्री गणेश को समर्पित है और सबसे पहले हर पूजा में भगवान श्री गणेश जी का ही नाम लिया जाता है, क्योंकि गणेश जी कहे जाते हैं विघ्नहर्ता जी, जो हमारे हर विघ्न को हर लेते हैं, संकट को हर लेते हैं। हर काम की शुरुआत उनके नाम से ही होती है, ये सबको पता है हमें। इस दिन लोग व्रत रखते हैं और भगवान गणेश जी की पूजा भी करते हैं। कई जगह भगवान गणेश को भक्तों के लिए विघ्नहर्ता माना जाता है। विघ्नहर्ता का अर्थ है जो सारे विघ्न हर ले। विघ्न जिस भी काम में रुकावट आ रही है, जिस भी काम पे अड़चन आ रही है, आपकी वो काम रुके हुए कार्य बन जाएंगे, आपकी अड़चने नहीं आएंगी, सफलता आपको जीवन में मिलेगी। बुधवार के दिन एक दंत दयालु चार भुजाओं वाले भगवान गणेश की पूजा करने से सुख, शांति और समृद्धि मिलती है। बुधवार के दिन गणपति बप्पा को प्रसन्न करने के लिए उनके भक्त पूजा अर्चना के अलावा तरह-तरह के उपाय भी करते हैं। धार्मिक मान्यता है कि बुधवार के दिन ये उपाय करने से जीवन में सुख और शांति आती है। इसके अलावा शास्त्रों में कुछ ऐसे काम भी बताए गए हैं जिन्हें बुधवार के दिन नहीं करना चाहिए। ऐसा काम करने से जीवन में दरिद्रता आती है और नौकरी और बिजनेस की जो तरक्की है ना, वो भी रुक जाती है। तो इस वीडियो के माध्यम से मैं आपको बताऊंगा कि कौन से काम नहीं करने, पर उससे पहले आप सभी लोगों से निवेदन है, जितने लोग बिजनेसमैन हैं, जितने लोग ओनर हैं, जितने लोग एंटरप्रेन्योर हैं, जिनका बिजनेस के माध्यम से पैसा आ रहा है, दुकान के माध्यम से पैसा आ रहा है, जो बुधवार का दिन है ना, वो बुध ग्रह को भी दर्शाता है और बुध ग्रह के जो स्वामी है वो भगवान गणेश है और जो बुध यानी कि बुद्धि से रिलेटेड होता है। तो आपकी बुद्धि की जो उलटफेर होती है ना, या आपको सद्बुद्धि नहीं मिलती, सही रास्ते पे चलने का मार्गदर्शन नहीं मिलता, या आपके कार्य सही नहीं होते हैं, आप गलत डिसीजन ले लेते हो, तो सारा बुध का खेल है। तो बुध आपका सही होगा तो पढ़ाई लिखाई भी अच्छी होगी। जिनको पढ़ाई में भी सक्सेस नहीं मिलती तो कहीं ना कहीं बुध खराब होता है। नौकरी में सक्सेस नहीं मिली तो बुध आपका सही नहीं है। बिजनेस आपका नहीं चल रहा है, बुध से रिलेटेड आपकी दशा है या कुछ ऐसे कार्य आप कर रहे हो जिन्हें नहीं करना चाहिए। अब बुधवार के दिन भूल कर भी आपको कौन सी गलतियां नहीं करनी है। सबसे पहले तो बुधवार को भगवान गणेश के अलावा बुध ग्रह का दिन भी माना जाता है। जैसे मैंने बताया आपको, बुध को बुद्धि और वाणी का कारक ग्रह भी माना जाता है। अगर आप अपनी बुद्धि और वाणी यानी कि जो मुख से बोले हुए शब्द आपको बिल्कुल सही रखने हैं, गलत शब्दों का प्रयोग नहीं करना है, गाली गलौच नहीं करनी है, ऐसे में इस दिन व्यक्ति को अपनी वाणी पर नियंत्रण रखना चाहिए। आपको अपने शब्दों पर ध्यान रखना चाहिए कि आप बोल क्या रहे हो और क्या आपने किसी को बुरा बोल दिया है तो भैया उस दिन तो आपको ध्यान रखना है। एक तो महादशा अगर बुध की चल रही होगी, ऊपर से आप बुधवार के दिन ही सारे उल्टे काम कर रहे हो, गलत वचन आप बोल रहे हो, गाली गलोच आप कर रहे हो, तो ये आपको विपरीत फल देगा। इस दिन भूलकर भी किसी का अपमान नहीं करना चाहिए। बुधवार के दिन धन संबंधी जो कोई भी लेन देन हो, जैसे आपने कहीं से पैसा लेना है, कहीं देना है, किसी का पैसा रुका हुआ है वो देना है, नहीं, बुधवार के दिन आपने ऐसा कोई कार्य नहीं करना। कोई भी पैसों का लेन देन आप करते हो तो भी आप फिर उस चीज़ में आपको लॉस होगा, वो पैसे फलेंगे नहीं, फूलेंगे नहीं, आपको दिक्कत का सामना करना पड़ेगा। अगर मैं शास्त्रों के अनुसार चलूं, यदि कोई भी व्यक्ति इस दिन किसी को पैसा उधार देता है या किसी से पैसा उधार लेता है तो उसे आर्थिक समस्याओं का सामना करना पड़ सकता है। तो आपने अगर लोन से रिलेटेड कोई काम कर रहे हो, किसी से उधार ले रहे हो, तो ये काम तो आपने बुधवार को कान पकड़ लेना, गलती से भी नहीं करने हैं, ठीक है, ना लेना है ना देना है। इसीलिए बुधवार के दिन ना तो किसी को उधार दे, ना किसी से पैसा उधार लें, और साथ ही साथ बैंक से लोन वगैरह भी नहीं लेना, ठीक है। और दूसरी चीज़ भी बता दूं मैं, बुधवार के लिए आप लोगों को जो सचेत रहना है, आपको ये चीज़ें ध्यान रखनी है। भैया काम की चीज़ें हैं, जो लोग सुन रहे होंगे उनके बहुत सारे काम बन सकते हैं और बहुत सारी गलतियों का जो निवारण आपको इस वीडियो के माध्यम से मिल सकता है। बुधवार के दिन पश्चिम दिशा में यात्रा नहीं करनी चाहिए। तो कोई भी डायरेक्शन अगर पश्चिम डायरेक्शन का होगा, जो आपकी रूट होगी या आपका जो दिशा होगी जिसे आप डायरेक्शन बोलते हैं, अगर वो दिशा पश्चिम दिशा और आपको वहाँ ट्रैवल करना है या जाना है तो भैया कान पकड़ लेना, बुधवार के दिन मत करो, चाहे वो डीलिंग हो कुछ भी हो। इस दिन पश्चिम दिशा की यात्रा करना अशुभ माना जाता है।
ऐसे में अगर आपको बहुत ज़रूरी काम पड़ जाता है और आपको मतलब यात्रा करनी ही करनी है उस दिन और वो पश्चिम दिशा की यात्रा है, तो आपको उस दिन विशेष सावधानी का ध्यान रखना है। मतलब आपको सावधान रहकर अपनी यात्रा करनी है, जब एकदम बहुत अर्जेंट ना हो आपके लिए, ठीक है। ये चीज़ मैंने आपको बता दी है। बुधवार के दिन काले कपड़े नहीं पहनने चाहिए। अगर Wednesday को आप अक्सर लोगों को देखा होगा, जो खासकर लड़के होते हैं या लड़कियां होती हैं, लड़कियां भी होती हैं लड़के भी होते हैं, कोई भी है, काले कपड़े बहुत पहनते हैं, उनको डार्क कलर की पसंद है। तो काले कपड़े पहनने आपने अवॉइड करने हैं Wednesday के दिन, बुधवार के दिन। शास्त्रों में माना जाता है कि बुधवार के दिन काले कपड़े पहनने से दाम्पत्य जीवन पर बुरा असर पड़ता है और पति पत्नी के रिश्ते में तनाव आता रहता है। तो भैया अगर पति पत्नी का रिश्ता आपको परफेक्ट बनाना है, आपको अच्छा रखना है, आपको चाहिए कि कलेश ना हो, सुख शांति रहे, मेरी पत्नी खुश रहे, मेरा पति खुश रहे, तो भैया दोनों ही पति पत्नी या प्यार करने वाले जो भी इंसान है, व्यक्ति हैं, उन लोगों को बुधवार के दिन काला कपड़ा अवॉइड करना चाहिए। ब्लैक कपड़े, ब्लैक क्लोथ्स, अंग्रेजी में भी बोलता रहता हूँ मैं साथ साथ में, कई लोग हैं जो बोलते हैं कि ये चीज़ समझ नहीं आई, वो चीज़ समझ नहीं आई, तो इसलिए मैं अंग्रेजी के वर्ड यूज़ करता हूँ। तो भैया ब्लैक क्लोथ्स यानी कि काले कपड़े आप अवॉइड कर दीजिए, ख़त्म कर दीजिए, मत पहनिए। बुधवार के दिन घर में कोई गरीब व्यक्ति या गाय आ जाए तो उसका पीछा नहीं करना चाहिए। इससे क्या होगा, बुध ग्रह पर प्रतिकूल प्रभाव पड़ता है। उनका पीछा करने के बजाय गरीबों को खाना खिलाएं और गाय को रोटी, घास या पालक की सब्जी खिला दें, या पालक स्वयं जो कच्चा पालक होता है वो खिला दो, है ना। तो आपको क्या करना है इस दिन पे, जितने भी बिजनेसमैन है, मैं तो भैया एक रूल, थंब रूल बना लो, ये करना ही करना है कि जितने भी बिजनेसमैन हैं, दुकानदार हैं, जो भी कामकाजी व्यक्ति हैं, जो अपनी मेहनत से अपना काम करके जो खाना खा रहे हैं, उन लोगों को मैं एक नियम बोलता हूँ कि भाई बीस रुपए की पालक की गट्टी आती है, दस रुपये पंद्रह रुपये कहीं भी अलग अलग हिसाब है, पालक हो गया या हरी कोई भी सब्जी हो गई, क्या करना है, मूली के पत्ते हो गए, कुछ भी हो गया, है ना, वो आपको लेने हैं। और प्रत्येक बुधवार Wednesday को ज़रूर गाय को खिलाओ, ठीक है, ज़रूर आपको गाय को खिलाने हैं। आप देखेंगे आपका बिजनेस चलेगा नहीं, दौड़ेगा, दिन दुगनी रात चौगनी से दौड़ेगा। आपको बस विश्वास रख के ये कार्य करना है। सुबह खाली पेट जाके आप सुबह सुबह कर लें तो बहुत अच्छा है। अच्छे समय पे, ब्रह्म मुहूर्त पे आप एक दिन पहले लेके रखें, दूसरे दिन आप गाय को खिलाएं, अपने हाथों से खिलाएं, ऐसे फेंकना नहीं है, अच्छे से अपने हाथों से खिलाएं, ये आपको बहुत अच्छा मतलब रिजल्ट देगा। दूसरा, किसी भी गरीब व्यक्ति आ जाता है बुधवार के दिन तो उसको रोटी वगैरह ज़रूर खिला दें, ये तो हर एक धर्म में बताया जाता है। तो किसी भी गरीब इंसान की या कोई भूखे जानवर की मदद आप कर दो तो आपको कई गुना उसका फल मिलता है। बुधवार के दिन अगर आपको सड़क पर कोई किन्नर मिले, तो उनको ना क्या करना है, खाली हाथ ना जाने देना। अगर बुधवार के दिन आपको किन्नर दिख जाते हैं, बहुत शुभ होता है ऐसा, आपको कुछ ना कुछ उनको दान ज़रूर करना है। एक रुपये, दस रुपये, ग्यारह रुपये कुछ लेके खाने के लिए दे दो, कुछ ना कुछ अपने प्रेम भाव से आपको रिस्पेक्टफुली उनको ज़रूर दान करना है। हो सके उनके पैर छुइए, उनको प्रणाम कीजिए, उनका आशीर्वाद लीजिए। जो शास्त्र कहते हैं, शास्त्र में बुध को किन्नर कहा गया है, है ना, तो इसलिए इस दिन किन्नर से मिलना एक शुभ संयोग माना जाता है। बुधवार के दिन अपनी बहन, बेटी, भतीजी या भतीजे से दुर्व्यवहार नहीं करना चाहिए। इनको अगर आप दुर्व्यवहार करके इनको आप ठुकराते हो, बदतमीज़ी करते हो या लड़ाई झगड़ा करते हो तो आपका बुध खराब हो सकता है या आपको बुध बड़ी गलत मतलब रिजल्ट आपको दे सकता है। उन पे कभी हाथ नहीं उठाना है। इस दिन उनकी छोटी-छोटी गलतियों को भी माफ़ कर देना चाहिए। अब क्या करना है बुधवार के दिन आप सुन लीजिए। बुधवार के दिन हरे रंग के कपड़े पहनने चाहिए और आम की दाल खानी चाहिए, ठीक है। बुधवार के दिन दुर्गा सप्तशती का पाठ ज़रूर करना चाहिए, वो भूलना नहीं है, या फिर दुर्गा चालीसा का पाठ भी ज़रूर करिए। साथ ही बुधवार के दिन भगवान गणेश की पूजा ज़रूर कीजिए, उन्हें दुर्वा अर्पित कीजिए। बुधवार के दिन लड्डू अर्पित कीजिए, धूप दीप कीजिए। इसलिए इस दिन गणपति बप्पा को ध्रुवा, जो मैंने बताया घास जिसे आप कहते हैं, वह आराम से घर के बाहर मिल जाती है, वो अर्पित करने से आपके समस्त कार्य बनने लग जाते हैं। ऐसा करने से गजानन बहुत जल्दी प्रसन्न होते हैं और भक्त की सभी मनोकामनाएं पूरी करते हैं। तो इससे बेस्ट क्या मिल सकता है। तो बुध ग्रह अपना ठीक कर लो, सब कुछ ठीक हो जाएगा। वीडियो अगर पसंद आया, ऐसे और वीडियोस चाहिए तो जल्दी से चैनल को सब्सक्राइब कर दो, वीडियो को लाइक कर दो, ज़रूरतमंद लोगों के साथ शेयर करना प्लीज़ मत भूलना और कमेंट में जय माता दी लिख दो। सभी भक्तों से निवेदन है, दरबार से बने रहे। सभी भक्तों को जय माता दी, जय माता डाट काली।